दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं अडानी ग्रुप के शेयर्स के बारे में। अडानी ग्रुप के शेयर्स को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहां पर निकल कर आई है। साथ ही साथ अडानी ग्रुप के दो मेन शेयर्स अडानी पोर्ट और अडानी ग्रीन, यहां पर कल आपको इनके अंदर अपर सर्किट तक भी लगते हुए देखने को मिल सकता है। उसके पीछे की वजह मैं आपको बताऊँगा। साथ ही साथ क्या आपको इन शेयर्स के अंदर Investment करना चाहिए या फिर कुछ समय तक का और यहाँ पर और वेट करना चाहिए, सारी चीज़ों को इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। और वो क्या न्यूज़ निकल कर आई है जिससे इन दोनों शेयर्स के अंदर अपर सर्किट लगने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर इंक्रीज हो जाती है। अगर हम यहाँ पर अडानी पोर्ट्स के पिछले एक महीने के ट्रेडिंग चार्ट को अगर एनालिसिस करें तो पिछले एक महीने के अंदर इस शेयर्स ने लगभग 10% तक के नेगेटिव रिटर्न्स ये अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दे चुका है, जिसके बाद से अडानी पोर्ट के जितने भी शेयर होल्डर्स हैं वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर पैनिक क्रिएट हो रहे हैं। साथ ही साथ में यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करने का भी मन बना रहे हैं, क्योंकि लास्ट फ्राइडे के दिन एक ट्वीट यहाँ पर निकल कर आता है जिसमें ग्रुप्स का नाम पब्लिश नहीं होता है, लेकिन अल्टीमेटली अडानी ग्रुप के ऊपर ही उसका फोकस रहता है, जिसके बाद से अडानी ग्रुप के शेयर्स पूरी तरीके से क्रैश हो जाते हैं। अडानी ग्रुप के अगर पिछले फाइव डेज़ के ट्रेडिंग चार्ट की भी बात करी जाए तो लगभग 4.87% की यहाँ पर नेगेटिव रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। हालांकि ये रिटर्न्स काफ़ी ज़्यादा हद तक रिकवर भी हो गए हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, यानी कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर लगभग सवा सात परसेंट तक की तेजी आपको अडानी पोर्ट के अंदर आते हुए देखने को मिली है। और कह सकते हैं इसके पीछे की वजह, तो एक वजह तो मैं ऑलरेडी आपके साथ प्रीवियस वीडियो में शेयर कर चुका हूं, लेकिन एक और बहुत बड़ी वजह है यहां पर जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर अडानी पोर्ट के हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन को भी यहाँ पर एनालिसिस करें तो शेयर्स छः सौ तिरालीस रुपये बीस पैसे पर ओपन हुआ, छः सौ अड़तीस रुपये दस पैसे का इसने लो बनाया और सात सौ चार रुपये साठ पैसे का इसने हाई बनाया। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि सात परसेंट अबव की क्लोजिंग यहाँ पर देखी देखने को मिल रही है और साथ ही साथ शेयर्स अब अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सात सौ रुपये से यहाँ पर दूर नहीं है। अगर हम अडानी पोर्ट के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो एक लाख बयालीस हज़ार करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और पी रेशो भी यहाँ पर कंपनी का 28 निकल कर आ रहा है, यानी कि ऑलरेडी कंपनी पिछले एक साल के अंदर काफ़ी बुलिश रिटर्न्स यहाँ पर बनाकर दे चुकी है हमने इन्वेस्टर्स को, जिसके बाद से ही यहाँ पर ये क्वेश्चन रेज हुआ है कि कंपनी के ग्रोथ के ऊपर ही एक क्वेश्चन मार्क यहाँ पर लगाया जा रहा है। इन्हीं सब के बीच में अगली कंपनी जिसके बारे में हम बात करने हैं जो कि अडानी ग्रुप से रिलेटेड है, उसका नाम है Adani green energy. Adani green energy के अंदर भी आपको यहाँ पर पिछले फाइव डेज़ के ट्रेडिंग चार्ट को अगर आप देखेंगे तो लगभग सात से आठ परसेंट तक की गिरावट देखने को मिल चुकी है, जिसके बाद से अडानी ग्रीन एनर्जी के भी जितने शेयर होल्डर्स हैं वो यहाँ पर या तो प्रॉफिट बुक करने का मन बना रहे हैं या फिर उन्होंने अपने Investment को होल्ड कर रखा है। लेकिन अभी फ्रेश पोजीशंस के लिए अडानी ग्रुप से मैंने भी आपको यहाँ पर पर्सनली दूर रहने के लिए कहा था, लेकिन अब जो यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आ रही है कह सकते हैं कि वो अडानी ग्रुप्स के लिए यहाँ पर पॉजिटिव हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जिस प्रकार से मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, अगर कोई बड़ी न्यूज़ निकल कर आ जाती है नेगेटिव न्यूज़, तो वो यहाँ पर अडानी ग्रुप्स के अंदर वापस बड़ी गिरावट ला सकती है, लेकिन यहाँ पर छोटी-छोटी जो न्यूज़ निकल कर आ रही है उन्होंने यहाँ पर बैलेंस बनाया हुआ है। अडानी ग्रीन के भी अगर हम यहाँ पर पिछले एक महीने के रिकॉर्ड्स को चेक करें तो लगभग 17% से लेकर 18% तक के नेगेटिव रिटर्न्स कंपनी बनाकर दे चुकी है। लेकिन इसी के अगेंस्ट लास्ट Trading सेशन की बात करी जाए तो आपको यहाँ पर लोअर सर्किट देखने को मिला था। लेकिन अगर हम अडानी ग्रीन के भी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो ये भी एक लार्ज कैप कंपनी है, यानी कि एक लाख अड़सठ हज़ार करोड़ रुपए का इस कंपनी का भी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और पी रेशो भी देखेंगे आप अडानी ग्रीन का तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर निकल कर आ रहा है, क्योंकि अडानी ग्रीन भी एक ऐसा शेयर है जिसने पिछले एक साल के अंदर ह्यूज रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। चलिए चलते हैं उस न्यूज़ की तरफ और जानते हैं कि ऐसी क्या न्यूज़ निकल कर आई है जिससे अडानी ग्रीन और अडानी पोर्ट के अंदर अब आपको कल के Trading सेशन के दौरान कुछ बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं 20 जून 2021 यानी कि आज ही के दिन की ये न्यूज़ है, सुबह सवा ग्यारह बजे ये न्यूज़ पब्लिश करी गई है लाइव मिंट पे, जिसमें आप देख सकते हैं Infinite Trade and Investment buys in two Adani group stock worth rupees eleven hundred crore, यानी कि जो ये इन्वेस्टमेंट कंपनी है इनफाइनाइट ट्रेड, इन्होंने यहाँ पर 1100 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है। जी हाँ दोस्तों, और दो शेयर्स के नाम तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। चलिए पूरी न्यूज़ को भी कवर कर लेते हैं। Infinite Trade and Investment Limited has invested over 1100 crore in two Adani group firms between tenth and 19 June, यानी कि 10 जून से लेकर 19 जून के बीच में ये इन्वेस्टमेंट कंपनी लगभग 1100 करोड़ रुपए अडानी ग्रुप के अंदर इन्वेस्टमेंट कर चुकी है, जिसमें अडानी ग्रीन के अंदर इन्होंने 8.5 मिलियन के शेयर्स यहाँ पर बाय किए हैं, जिसमें इन्होंने यहाँ पर शेयर्स को पार्टली खरीदा है, यानी कि 10 जून से लेकर 19 जून के बीच में यहाँ पर पार्टली हमें देखने को मिल रहे हैं। यानी कि अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले 122 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट, फिर एक सौ बयासी करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट, फिर एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट, 180 करोड़ का, एक सौ उनासी करोड़ का और एक सौ उनसत्तर करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट। और जैसा कि मैंने यहाँ पर शेयर मार्केट के हिसाब से एक पॉइंट आपको हमेशा से बता रखा है कि यदि आप शेयर मार्केट के अंदर हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट नहीं करते हुए पार्टली इन्वेस्टमेंट आपको यहाँ पर करना है, यानी कि सौ सौ रुपये का आप यहाँ पर 10 बार इन्वेस्टमेंट करिए और अपने पोर्टफोलियो को यहाँ पर थोड़ा सा डाइवर्सिफाइड और एक काफ़ी अच्छा एवरेज आपको यहाँ से मिलेगा। साथ ही साथ इनफाइनाइट ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट की अगर बात करी जाए तो उन्होंने यहाँ पर 1.93 मिलियन शेयर्स अडानी पोर्ट के भी यहाँ पर खरीदे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं 19 जून को ही यहाँ पर अडानी पोर्ट के शेयर्स को भी यहाँ पर खरीदा गया है, जिसकी अगर वैल्यूएशन की बात करी जाए तो लगभग 126 करोड़ रुपए की वैल्यूएशन यहाँ पर निकल कर आ रही है। और ये दोनों ट्रांजैक्शन मार्केट के थ्रू ही हुए हैं, अकॉर्डिंग टू बीएसई के नोटिस से यहाँ पर ये अपडेट निकल कर आ रही है। Adani group shares were under pressure since last week with investor wealth eroded over 13 billion after the Economic Times reported that National Shares Depository froze the accounts of three Mauritius based funds due to insufficient information on the owners. तो यहाँ पर एक ही न्यूज़ ने लगभग तेरह बिलियन यूएस डॉलर का यहाँ पर झटका डायरेक्ट यहाँ पर अडानी ग्रुप्स को दिया था। लेकिन अब कह सकते हैं कि मंथ की एक्सपायरी के दिन अब आपको यहाँ पर कुछ अच्छे पॉजिटिव मूवमेंट आते हुए देखने को मिल सकते हैं। हालांकि सारी चीज़ें हमें मार्केट ओपन होने के बाद ही क्लियर हो पाएगी और इसी बीच अगर नाइट तक यहाँ पर कोई पॉजिटिव अपडेट्स निकल कर आती है अडानी ग्रुप से रिलेटेड तो वो आपको हमारे चैनल से शेयर कर दी जाएगी। तो यदि आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो तीन इन्वेस्टमेंट फंड्स थे जिन्हें यहाँ पर फोर्जर पाया गया था, जिसमें Albula investment fund, Cresta fund और एपीएमएस फंड, जिन्होंने यहाँ पर लगभग सिक्स बिलियन यूएस डॉलर्स के यहाँ पर शेयर्स को अडानी फर्म्स के अंदर बाय किया था, उनको लेकर ही यहाँ पर क्वेश्चंस रेस किया गया था। लेकिन अभी तक यहाँ पर कोई ऑफिशियल अपडेट्स निकल कर नहीं आए हैं जिसमें इन तीनों इन्वेस्टमेंट फर्म कंपनी को फोर्जन पाया गया हो। लेकिन यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल अपडेट्स अगर निकल कर आएगी तो वो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से भी बता दी जाएगी। तो अडानी ग्रुप्स को लेकर अभी आपको वेट एंड वॉच का ही फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ करना है। लेकिन साथ ही साथ अगर आपने अडानी ग्रीन और अडानी पोर्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो उससे रिलेटेड यहाँ पर जो पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आई थी उसे हमने आज की इस वीडियो में कवर कर लिया है। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपकी कोई क्यूरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं, हम आने वाली प्रीवियस नेक्स्ट वीडियो में उसे कवर करने की पूरी तरीके से कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।